नमस्कार, स्वागत है आप सबका दिन भर के तमाम बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूँ कवींद्र। शुरुआत हेडलाइन से। जम्मू के हीरानगर पोस्ट पर बीएसएफ की जवाबी कार्रवाई, सात पाकिस्तानी रेंजर समेत एक आतंकी ढेर, घुसपैठ की एक बड़ी कोशिश नाकाम। कश्मीर में वार्ता के लिए अमन जरूरी, मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने कहा, पाकिस्तान को छोड़नी होगी हिंसा, युवाओं को मुख्यधारा में लाने पर जोर। डेबिट कार्ड मामले में केंद्र सरकार का तेजी से कार्रवाई का वादा, वित्त मंत्री जेटली ने आरबीआई और बैंकों से मांगी रिपोर्ट, बत्तीस लाख कार्ड धारकों को एटीएम पिन बदलने की सलाह। सुप्रीम कोर्ट से बीसीसीआई को फटकार, राज्य संघों को फंड जारी करने पर रोक, बोर्ड के खातों और कॉन्ट्रैक्ट की जांच के लिए स्वतंत्र ऑडिटर नियुक्त करने का आदेश। और समाजवादी पार्टी की बैठक में नहीं आए अखिलेश, शिवपाल यादव की एकजुटता दिखाने की कोशिश, कहा जीतने पर अखिलेश ही होंगे मुख्यमंत्री। और आइए देखते हैं पहली खबर। सुप्रीम कोर्ट ने सिफारिशें न मानने तक बीसीसीआई के राज्य क्रिकेट संघों को दिए जाने वाले फंड पर रोक लगा दी। साथ ही लोढ़ा पैनल से कहा है कि बीसीसीआई के खातों की जांच के लिए वो स्वतंत्र ऑडिटर की नियुक्ति कर सकता है।
सुप्रीम कोर्ट ने लोढ़ा कमेटी की सिफारिश लागू कराने के लिए बीसीसीआई और राज्य क्रिकेट संघों के बीच वित्तीय लेन देन पर रोक लगा दी। कोर्ट ने बीसीसीआई प्रमुख अनुराग ठाकुर और सचिव को 3 दिसंबर तक हलफनामा देने को कहा है। इसमें उन्हें बताना होगा कि लोढ़ा पैनल की सिफारिशें लागू करने के लिए उन्हें कितना समय चाहिए।
बीसीसीआई के अध्यक्ष और सेक्रेटरी को एक हलफनामा देके बताना होगा कि उन्होंने आज तक जो भी इम्प्लीमेंट है उसमें कहां तक सक्सेस हुए, नहीं माने, क्या कारण से नहीं माने, और उनको फिजिकल अपीयर भी होना है कमेटी के सामने।
सुप्रीम कोर्ट ने बीसीसीआई के खातों और ठेकों की जांच के लिए लोढ़ा पैनल से स्वतंत्र ऑडिटर नियुक्त करने को कहा है। बीसीसीआई के वित्तीय मामलों पर भी लोढ़ा कमेटी नजर रखेगी।
Supreme Court has done what it thought was best uh, for implementation of its judgment dated 18 July 2016. No, there's nothing like against him. We invited him earlier also, and if the court has uh, observed, uh, we will definitely interact with him.
Board के अध्यक्ष अनुराग ठाकुर ने कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करेंगे।
बीसीसीआई क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है, निश्चित तौर पर उनके निर्देशों की पालना हो। कुल मिलाकर खेल गतिविधियां हो सकती, नहीं हो सकती हैं, खेल संघ चल सकते हैं, नहीं चल सकते, ये जब तक पूरा ऑर्डर नहीं पढ़ा जाता तब तक कोई भी टिप्पणी करना संभव नहीं है।
इस मामले में अगली सुनवाई 5 दिसंबर को होगी। कोर्ट ने पैनल के सचिव को आदेश की कॉपी आईसीसी अध्यक्ष शशांक मनोहर को भेजने को भी कहा है। पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि बीसीसीआई को लोढ़ा समिति की सिफारिशें लागू करनी ही होंगी। बीसीसीआई में सुधार के लिए सुप्रीम कोर्ट ने लोढ़ा समिति की सिफारिशें स्वीकार की थीं, लेकिन बीसीसीआई ने अब तक इसमें अमल नहीं किया है। रविंद्र सिंह श्योराण, Rajya Sabha TV.
और खेल पत्रकार रवि चतुर्वेदी हमारे साथ हैं। स्वागत है आपका रवि जी। रवि, जिस तर, जिस तरीके से ये फैसला अब है, तरीके से आप इसे देखते हैं, और क्रिकेट संघ जिनको लेकर बीसीसीआई का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट या लोढ़ा कमेटी की सिफारिशों के चलते जो संघ हैं उनका डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, वो खेल नहीं करा सकते हैं, क्या वाकई दम दिखता है बात में, या फिर इस आदेश या झटके से बचने की एक चादर है वो?
धन्यवाद। कविंद्र जी, देखिए आपने बहुत सही मुद्दा उठाया है। <clears throat> मैं थोड़ा सा पीछे जाना चाहूँगा ताकि पूरे जो एक खाका है लोगों के सामने आ सके। देखिए, इसके ऊपर पहल बहुत पहले हो चुकी थी जब अजय माकन हमारे खेल मंत्री थे और उन्होंने ये सब मामला उठाया था। लेकिन आप जानते हैं चूँकि बीसीसीआई में सारे जो पॉलिटिशियन बैठे हुए हैं तो उन्होंने सटल उसको स्कटल कर दिया, बल्कि अजय माकन को अपना पद भी छोड़ना पड़ा था। ये शुरुआत तब से थी, लेकिन मैं समझता हूँ इस दिशा में कि पारदर्शिता आए बीसीसीआई के फंक्शनिंग में, क्योंकि बीसीसीआई दुनिया का सबसे अमीर एक खेल संघ है और, और भी जो उनकी फंक्शनिंग है उसमें भी पारदर्शिता है, ट्रांसपेरेंसी आए, इस वजह से आवश्यक हो गया कि सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया, लोधा कमेटी बैठा दी। ऐसा लग रहा था कि अगर आप जांच करें गहराई से तो ये लगा कि बीसीसीआई चेरी पिकिंग कर रहा था कि थोड़ा बहुत कर लिया है नहीं, जिसे कहते हैं लीपा पोती कर रहा था। वो इसलिए कर रहा था कि वो शायद इस बात की उम्मीद कर रहा था कि हमें कोई राजनीतिक इसमें जो सहयोग मिलेगा। दूसरा वो सोच रहा था कि क्रिकेट एक भारतीय जनमानस का खेल हो चुका, जहां जनता की आस्थाएं जुड़ी हुई हैं इस खेल से, और एक जनता से भी हमें एक जो सहानुभूति मिलेगी। तो इन दोनों से जब उसे सहानुभूति नहीं मिली तो आज बीसीसीआई अपने आप को कॉर्नर फील कर रहा है। उधर से क्या कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने उसे एक तरफ कर दिया है, पूरी तरह प्रतिबंध लगा दिया उनके ऊपर कि आप कोई लेन देन नहीं कर सकते हैं। और इसके पीछे क्या है, शायद उसके पीछे भी एक चीज़ चाल शायद ये रही होगी कि जब अगर रणजी ट्रॉफी नहीं हो सकती है, उसके अलावा न्यूजीलैंड का दौरा चल रहा है, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड की टीमें आने हैं दौरे के लिए, तो ये सब मामला जो खटाई में पड़ा जाएगा, तो इसका एक प्रेशर पड़े शायद सुप्रीम कोर्ट के ऊपर।
टीम आनी है।
लेकिन लगता है कि इसका कोई प्रेशर नहीं पड़ने वाला।
तो जब कोर्ट ये कह रहा है कि दो हफ्ते के अंदर ये जो अनुराग ठाकुर हैं और सेक्रेटरी हैं, उनको दो हफ़्ते के समय सीमा, साथ ही एक स्वतंत्र ऑडिटर, जो सबसे बड़ा मामला है जिससे बचने की बीसीसीआई लगातार कोशिश करती है, अगर बयानों को पढ़ें, फाइनेंशियल जिस तरीके से रेगुलरिटीज़ की बात होती है या फिर जो एक मोटा धन मैं कहूँ कि बीसीसीआई के पास है, ऑडिटर को लेकर पहले भी त्योरियाँ काफ़ी चढ़ती थी, लेकिन अब क्या होगा?
देखिए, जब इंडिपेंडेंट ऑडिटर होगा तो क्या कहते हैं, बिल्कुल साफ निकल के आएगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा, क्योंकि पता लगेगा कि पैसा वाकई में सही जगह पे इस्तेमाल हो रहा था कि नहीं हो रहा था। ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। और ये बहुत ज़रूरी था कि एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर हो, क्योंकि इतना रिच, इतना अमीर ये भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है, तो उसमें जो कुछ पैसे का लेन देन है सारा झगड़ा उसी पे है, बहुत कुछ।
उसी को लेकर है।
तो इसलिए एक पारदर्शिता वहाँ पे आ गई और भारतीय जनमानस जो इतने नज़दीकी तौर पे उसे पता लगेगा कि पैसा वाकई में खेल के लिए इस्तेमाल हो रहा है या नहीं हो रहा है।
हम्म।
तो ये मैं समझता हूँ एक बहुत दूरदर्शी फैसला है सुप्रीम कोर्ट का।
और दो हफ्ते में लोढ़ा समिति की जो सिफारिशें उनको लागू करना है, तो फिर बोर्ड में बचेगा कौन? क्योंकि जिस तरीके की सिफारिशें उसके आधार पर तो फिर बहुत मुश्किल लगता है कि जितने भी बड़े चेहरे, बड़े नाम जो राजनेता हैं, उनको पद छोड़ना होगा।
कविन जी, ये बहुत सवाल आपने सही उठाया है। देखिए, मैं नहीं समझता हूँ कि कोई, जिसे हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं वैक्यूम, इस तरह का भी एक वो एक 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 वो क्या कहते हैं, एक धमकी समझिए या एक तरह का वो कोशिश की जा रही है कि भाई एकदम कुछ खाली हो जाएगा, वैक्यूम हो जाएगा, ऐसा नहीं है।
हम्म। आर्टिफिशियल पोर्ट्रे करने की कोशिश की। हम्म।
देखिए, एक बहुत सही उदाहरण हमारे सामने है कि क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ बंगाल में वहाँ पे सौरव गांगुली है। सौरव गांगुली ने अभी तक कोई ऑफिस तो होल्ड नहीं किया, लेकिन सौरव गांगुली के आप कारनामे देखिए, मैं मेरे पास समय नहीं इसलिए मैं आपको क्रिकेट के कारनामे नहीं गिनाऊंगा कि जिस तरह से उन्होंने जब मैच फिक्सिंग से पूरा मोरल डाउन था इंडियन क्रिकेट का कहा है और कहाँ उभार के उसे रख दिया।
हम्म। जी जी। आगे बढ़ाया।
मैं सिर्फ क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ बंगाल की बात करूंगा जहाँ सौरव गांगुली ने क्या क्या नहीं किया। देखिए, वहाँ भी उनके दुश्मन थे, देख क्यूरेटर उनसे उनकी नहीं सुन रहा था, वाटर लॉगिंग हो गई, लेकिन सब देखिए उन परिस्थितियों से गए।
नाराज। हम्म।
उसकी देखिए दूरदर्शिता देखिए सौरव गांगुली की, पिंक बॉल एक्सपेरिमेंट, उन्होंने तीन खिलाड़ियों को, राहुल इसको वीवीएस लक्ष्मण को, शेखर को और मुथैया मुरलीधरन को लिया कि एक पूल बनाया क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ बंगाल के लिए।
हम्म
उन्होंने स्पॉन्सर लिया, पाँच करोड़ रुपए क्रिकेट एसोसिएशन बंगाल ने इकट्ठे कर लिए इस पूल को और आगे बढ़ाने के लिए।
बढ़ाने के लिए।
और सौरव गांगुली को क्रिकेट की एक दूरदर्शिता है उस आदमी में, जो देखिए उसने क्या क्या एक्सपेरिमेंट नहीं किया जो सक्सेसफुल है। वीरेंद्र सहवाग को कोई ओपनर ला सकता था,
तो आप ये कहना चाह रहे हैं जो आप ये कहना चाह रहे हैं जो पश्चिम बंगाल की कहानी है क्रिकेट की, वो देश की कहानी बननी चाहिए।
बिल्कुल बन सकती है नहीं। और एक इंसान हमारे पास ऐसा है, देखिए इससे पहले क्या हुआ, सुनील गावस्कर भी तो इंटरिम प्रेसिडेंट बने थे एक ज़माने में, तो ऐसा नहीं है कि हमारे पास व्यक्ति नहीं है जो कि उस जगह को नहीं सकते और थोड़ी देर वो क्रिकेट ज़रूर चला सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म चलिए, आखिरी सवाल सर, जिस तरीके से मैं कहूँ कि कसावट हो चुकी है, चारों तरफ से घेरेबंदी सुप्रीम कोर्ट ने कर दी है, बीसीसीआई के जो अधिकारी जो एक बचाव के पतले सकरे गलियारों की तरह भाग रहे थे, क्या कोई रास्ता अभी भी उनके पास दिखता है?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट जो एक शब्द सुप्रीम है ना, मैं समझता हूँ उसके सामने सबको नतमस्तक होना पड़ेगा। वो एक ऐसा संस्थान है। और देखिए, जैसे लोधा कमेटी ने कहा और लोधा, जस्टिस लोधा ने खुद कहा, वो किसी के खिलाफ नहीं है, वो एक पारदर्शिता चाहते हैं, एक सुचारू रूप से एक खेल संगठन चले वो।
हम्म, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट एक सिस्टम हो जो आगे बढ़े।
और मेरा ख्याल है जो कुछ उनकी रिकमेंडेशन है उसमें वो यही है। अब तक क्या वर्चस्व था कि कुछ लोग हथियाए हुए थे या उनके लोग हथियाए हुए थे क्रिकेट एसोसिएशन को, इस वजह से क्या कहते हैं वो उसको चला रहे थे और अपने तौर तरीके से चला रहे थे, उसमें कोई सही माप परिमाप या मापदंड नहीं था।
चलो हम्म, नहीं थे,
तो इसलिए लोधा कमेटी जो थे बहुत अच्छी सिफारिशों, मैं समझता हूँ ये क्रिकेट के भविष्य के लिए बहुत सही है।
बिल्कुल क्रिकेट के भविष्य के लिए सही है और क्रिकेट में जो दाग हैं शायद वो दूर हो सके। बहुत शुक्रिया इस पूरे मसले पर बातचीत करने के लिए आपका।
धन्यवाद।
और ये थी हमारी पहली खबर। छोटा सा ब्रेक और ब्रेक उस पार दिन भर की दूसरी बड़ी खबर।
कागज पर उतरी रेखाएँ, नेता के माथे चिंताएँ। ब्यूरोक्रेसी तनी तनी सी, पब्लिक लेकिन खिली खिली सी। लेता है सबकी वो खबर, धारदार है इसकी नजर। नहीं बोलता ये किरदार, लेकिन सब हैं खबरदार। पढ़ने वाले का जीते मन, सिर्फ एक है वही लक्ष्मण। देखिए विरासत में इस बार आर के लक्ष्मण का कार्टून संसार।
भारत ने जम्मू कश्मीर में सीमा पर पाकिस्तान की ओर से संघर्ष विराम के उल्लंघन का करारा जवाब दिया है। बीएसएफ की जवाबी कार्रवाई में एक आतंकवादी ढेर हो गया और सात पाकिस्तानी रेंजर्स मारे गए हैं। बीएसएफ ने घुसपैठ की एक बड़ी कोशिश नाकाम कर दी है। हीरानगर सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सुबह साढ़े नौ बजे पाकिस्तानी रेंजर्स ने बोविया पोस्ट पर गोलीबारी की, जिसमें बीएसएफ का एक जवान घायल हो गया। इसके अलावा पाकिस्तान की ओर से राजौरी सेक्टर में भी गोलीबारी हुई। भारतीय सुरक्षा बलों ने इसका जवाबी हमला भी किया और समुचित जवाब दिया है। जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने कहा कि घाटी में शांति के लिए हिंसा और आतंकवाद पर रोक जरूरी है। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि आतंकवाद खत्म होने के बाद ही आफ्सपा हटाया जा सकेगा।
डायलॉग के लिए भी बहुत जरूरी है कि जम्मू कश्मीर में अमन हो, क्योंकि बंदूक के बलबूते पे, डंडे के बलबूते पे, पत्थर के बलबूते पे हम किसी को मजबूर नहीं कर सकते हैं बातचीत करने के लिए।
जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने साफ कर दिया है कि घाटी में वार्ता के लिए शांति जरूरी है। पुलिस स्मृति दिवस के मौके पर उन्होंने कहा कि आतंकवादी बच्चों का इस्तेमाल कर अशांति फैला रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि वार्ता के लिए आतंकवाद और सीमा पार घुसपैठ पर रोक जरूरी है और इसके लिए पाकिस्तान को भी कोशिश करनी चाहिए।
मिलिटेंसी को खत्म करके, इन्फिल्ट्रेशन को खत्म करके जम्मू कश्मीर के हालात को इतना पुरअमन बनाना है कि हम एस्पा का भी आहिस्ता आहिस्ता कुछ पहले कुछ इलाकों फिर कुछ इलाकों से इसको निकालना है हमने।
उधर बारामूला में दूसरी बार सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया। सेना और पुलिस के जवानों ने आतंकी गतिविधियों की जानकारी मिलने के बाद कई जगहों पर तलाशी अभियान चलाया। 17 अक्टूबर को इसी इलाके में 700 घरों की तलाशी ली गई थी और 44 संदिग्धों को गिरफ्तार किया गया था।
आतंकवाद के प्रति किसी प्रकार की कोई ढील करने का कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए और सभी राजनीतिक दलों की इसमें सर्वसम्मति भी है।
राजधानी श्रीनगर के छह थाना क्षेत्रों में शुक्रवार को एहतियात के तौर पर कर्फ्यू लगाया गया। घाटी के दूसरे इलाकों में आवाजाही पर बंदिशें लगाई गईं। पुलिस के मुताबिक कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए ये फैसला लिया गया। सोनू कुमार के साथ bureau report, Rajya Sabha TV.
Debit card data चोरी मामले में केंद्र सरकार ने तुरंत कार्रवाई का भरोसा दिया है। वित्त मंत्रालय ने लोगों से कहा कि वो घबराए नहीं। अलग अलग बैंकों ने खाताधारकों को पिन बदलने की सलाह दी है। साथ ही एसबीआई ने अपने ग्राहकों को एसबीआई बैंक के ही एटीएम के इस्तेमाल की सलाह दी।
बत्तीस लाख से अधिक डेबिट कार्ड का डाटा चोरी होने की खबरों के बीच वित्त मंत्रालय कार्रवाई में जुट गया है। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने रिजर्व बैंक और दूसरे बैंकों से विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। वित्त मंत्री ने कहा कि रिपोर्ट मांगने का मकसद नुकसान को रोकना है। वित्तीय मामलों के सचिव शशिकांत दास ने बताया कि बैंकों से शुरुआती रिपोर्ट मिल गई है, लेकिन फाइनल रिपोर्ट मिलने के बाद इस पर विस्तृत चर्चा होगी।
और इसको रिजर्व बैंक भी इसकी जो मतलब तफ्तीश वगैरह रिजर्व बैंक इन्वेस्टिगेट करेंगे, फाइनेंस मिनिस्ट्री इसको डिटेल इंक्वायर करेगा। और कस्टमर में ऐसा कोई डर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये सब तो कंप्यूटर के रास्ते से होता है। जो ट्रेल है, कंप्यूटर ट्रेल, वो ट्रेल तो मिल जाएगा। और कस्टमर्स को मतलब मैं ये कहना चाहूँगा कस्टमर्स में कोई पैनिक या कोई अलार्म की ज़रूरत नहीं है। जो कार्रवाई करनी है वो कार्रवाई बहुत ही बहुत ही मतलब विथ स्पीड वो हो रही है।
देश में डेबिट कार्ड से डाटा चोरी का ये सबसे बड़ा मामला है। बत्तीस लाख डेबिट कार्ड में साढ़े छब्बीस लाख वीज़ा और मास्टर कार्ड प्लेटफॉर्म के हैं। वहीं छह लाख कार्ड रुपए के हैं। डाटा चोरी 90 एटीएम मशीनों से हुई। National payment corporation of India के मुताबिक 19 बैंकों के 641 ग्राहकों के खातों से एक करोड़ तीस लाख रुपए फर्जी तरीके से निकाले गए। कई बैंकों को शिकायत मिली है कि उनके कार्ड का इस्तेमाल चीन और अमेरिका में हुआ, जबकि उसके ग्राहक भारत में ही थे।
किसी कस्टमर का अपने अकाउंट से कोई पैसा निकल गया हो, चोरी हुआ हो, where the customer is not involved, in such cases bank has to reimburse the money. It has been happened because of the system failure elsewhere. इसलिए वो पैसा तो वापस करना है। और आरबीआई ने बोला है कि 10 दिन के अंदर जो भी कस्टमर का पैसा निकल लॉस हुआ हो उसको रीइम्बर्स करना है।
सुरक्षा में सेंध के बाद 32 लाख से अधिक डेबिट कार्ड ब्लॉक कर दिए गए हैं या बदल दिए गए हैं। एसबीआई भी 6 लाख कार्ड बदल रहा है। कई बैंकों ने ग्राहकों से पिन कार्ड बदलने को कहा है। पीटीआई के मुताबिक येस बैंक को सेवाएँ देने वाली हिटाची पेमेंट सर्विसेज के सिस्टम में वायरस से ये मामला शुरू हुआ। डाटा की चोरी मई से जुलाई के बीच हुई, लेकिन इसका पता सितंबर में चला। जानकारों का मानना है कि साइबर हैकिंग से बचाव के लिए सिस्टम को लगातार अपग्रेड करना जरूरी है।
कनेक्टिविटी, हाई एंड टेक्नोलॉजी, उसमें उसमें मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई वो बहुत उसमें कमी वाली बात है। बट हाँ, एज I told earlier कि उसमें इम्प्रूवमेंट की कहीं ना कहीं गुंजाइश तो ज़रूर है। वो सॉफ्टवेयर में है, उन एटीएम कार्ड्स में है, उन स्विचेज में है, उन मशीन्स में है, वो कहाँ पर है, वो जो फॉरेंसिक ऑडिट होगा उसकी रिपोर्ट आएगी, शायद उसमें ज़्यादा क्लियर होगा।
आरबीआई के मुताबिक देश भर में करीब छियासठ करोड़ डेबिट कार्ड हैं। सबसे ज्यादा नुकसान स्टेट बैंक को हुआ है। इसके बाद एसबीआई ने ग्राहकों से कहा है कि वो बैंकों की ही एटीएम मशीन का इस्तेमाल करें। पंचानन मिश्रा के साथ bureau report, Rajya Sabha TV.
Samajwadi party का पारिवारिक कलह थमने का नाम नहीं ले रहा। प्रदेश अध्यक्ष शिवपाल यादव के न्योते के बावजूद आज मुख्यमंत्री अखिलेश यादव पार्टी के जिलाध्यक्षों की बैठक में नहीं पहुँचे। हालाँकि शिवपाल ने एकजुटता दिखाने की पूरी कोशिश की। उन्होंने कहा कि चुनाव जीतने पर अखिलेश यादव ही मुख्यमंत्री होंगे। इस बीच अखिलेश यादव ने 23 अक्टूबर से सभी विधायकों की एक बैठक बुलाई है।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर लखनऊ में समाजवादी पार्टी मुख्यालय पर जिला अध्यक्षों और महानगर अध्यक्षों की बैठक हुई। इसमें अखिलेश यादव तो नहीं पहुँचे, लेकिन प्रदेश अध्यक्ष शिवपाल यादव ने कार्यकर्ताओं को एकजुटता का संदेश दिया। उन्होंने दोहराया कि चुनाव जीतने के बाद अखिलेश यादव ही प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे।
तो उन्होंने कहा मुझसे स्टाम्प से लिखवा लो, मुझ पे कागज में लिखवा लो कि माननीय अखिलेश जी मुख्यमंत्री बनेंगे। जब शिवपाल सिंह जी कह रहे हैं तो किस बात का विवाद है, और जो बात करना चाहते हैं ये उनको आज जवाब मिल गया है।
शनिवार को राज्य कार्यकारिणी और पार्टी के विधान परिषद सदस्यों की बैठक होनी है। माना जा रहा है कि अखिलेश यादव बैठक में शामिल होंगे। इस बीच अखिलेश यादव को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने को लेकर मुलायम सिंह यादव को चिट्ठी लिखने वाले पार्टी एमएलसी उदयवीर सिंह अब कुछ भी कहने से परहेज कर रहे हैं।
जब हमने गोपनीय पत्र लिखा तो हमको सार्वजनिक रूप से कहना भी नहीं चाहिए। और दूसरी बात यह है कि ये पार्टी का निर्देश भी है अब कि इस पर ज्यादा चर्चा न की जाए। नेताजी के संज्ञान में सारी बातें हैं और नेतृत्व इस पर अपना जो भी राय फैसला है वो कर लेगा।
बीजेपी ने समाजवादी पार्टी में मचे घमासान को लेकर अखिलेश यादव की आलोचना की है। प्रदेश अध्यक्ष केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि अखिलेश यादव से न तो परिवार संभल रहा है और न ही राज्य।
जो परिवार नहीं संभाल पा रहे हैं, वो प्रदेश नहीं संभाल सकते, इसका संदेश साफ तौर से पूरे उत्तर प्रदेश की जनता को जा चुका है। जो प्रदेश के अंदर ध्वस्त कानून व्यवस्था है, जो भ्रष्टाचार है, इस सब के लिए अखिलेश यादव जी स्वयं जिम्मेदारी स्वीकार करें और मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़ें।
बीजेपी ने नए राशन कार्ड पर अखिलेश यादव की तस्वीर हटाने को लेकर चुनाव आयोग का रुख करने की चेतावनी भी दी। कांग्रेस भी इस मामले की आलोचना कर चुकी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Tamil Nadu की मुख्यमंत्री जयललिता की सेहत में तेजी से सुधार हुआ है। चेन्नई में अपोलो अस्पताल की ओर से जारी बुलेटिन में कहा गया है कि जयललिता ने आज बातचीत की और उनकी हालत में अब सुधार हो रहा है। गुरुवार को एआईएडीएमके ने कहा था कि तमिलनाडु की मुख्यमंत्री जयललिता पूरी तरह से ठीक हैं और जल्द ही घर लौटेंगी। इस बीच मद्रास हाई कोर्ट ने जयललिता की सेहत से जुड़ी एक जनहित याचिका को खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में फैले कचरे को एक बड़ी समस्या बताते हुए दिल्ली सरकार को कड़ी फटकार लगाई है। कोर्ट ने कहा कि दिल्ली में तीन जगहों पर कचरे की कुतुब मीनार बन चुकी है, लेकिन सरकार इसके सही निस्तारण के लिए जरूरी कदम नहीं उठा रही। केजरीवाल सरकार की दलील थी कि कचरा इकट्ठा करना और निस्तारण का काम एमसीडी का है। इस पर कोर्ट ने कहा कि अपनी जिम्मेदारी को दूसरों पर डालना समस्या का समाधान नहीं। कोर्ट ने दिल्ली सरकार से कहा कि विधायकों के जरिए दिल्ली की जनता को सफाई के लिए जागरूक कर सकते हैं। दिल्ली में गाजीपुर, भलस्वा और ओखला तीन डंपिंग यार्ड हैं, जहां 45 मीटर ऊंचे कचरे के पहाड़ बन चुके हैं। सीबीआई ने एम्ब्रायर हेलीकॉप्टर सौदे में NRI arms dealer Vipin Khanna के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। विपिन के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर भी जारी किया गया है ताकि वो देश छोड़कर न जा सके। एफआईआर में दो विदेशी कंपनियों के नाम हैं। पीटीआई के मुताबिक सीबीआई का आरोप है कि एम्ब्रायर की सहायक कंपनियों के जरिए घूस की रकम विपिन तक पहुंची। साल 2008 में डीआरडीओ के लिए एम्ब्रायर ने से तीन हेलीकॉप्टर खरीदने का सौदा हुआ। सीबीआई का यह भी आरोप है कि खन्ना को करीब पाँच दशमलव सात शून्य मिलियन डॉलर की घूस मिली। सरकार ने आज सस्ती विमान सेवाओं से जुड़े क्षेत्रीय संपर्क योजना उड़ान का ऐलान कर दिया है। योजना के तहत छोटे शहरों के बीच एक घंटे की उड़ान के लिए पच्चीस सौ रुपये की सीमा लगाई गई है। सरकार को उम्मीद है कि इस योजना के तहत पहली उड़ान जनवरी में शुरू होगी।
छोटे शहरों के निवासी पच्चीस सौ रुपए देकर एक घंटे का हवाई सफर कर सकते हैं। केंद्र सरकार ने सस्ती विमान सेवाओं से जुड़ी उड़ान योजना की औपचारिक घोषणा कर दी है। योजना का मकसद गैर सेवा या कम सेवाओं वाले हवाई अड्डों को विमान सेवाएं उपलब्ध कराकर क्षेत्रीय संपर्क को बढ़ाना है। इसके तहत पहली उड़ान सेवा अगले साल जनवरी से शुरू होगी।
The ultimate analysis is that these have to be economically viable schemes within reasonable time. It cannot be devoid of economics because This activity has to be sustained.
सरकार ने इसी साल जुलाई में नई विमानन नीति को मंजूरी दी थी। इस समय देश में विमान सेवाओं से वंचित तीन सौ चौरानवे एयरपोर्ट हैं। वहीं 16 एयरपोर्ट ऐसे हैं जहां सेवाएं कम हैं। सरकार 50 से कम सेवाओं वाले या गैर सेवा वाले हवाई अड्डों को अपग्रेड करेगी। इस योजना के लिए सरकार क्षेत्रीय संपर्क कोष स्थापित करके मदद मुहैया कराएगी। प्रमुख मार्गों पर हवाई यात्रियों को क्षेत्रीय संपर्क योजना के वित्त पोषण के लिए अधिक भुगतान करना होगा।
Citizens are obviously going to get connectivity at an affordable way. There'll be job creation associated with opening up uh, these airports, opening up these areas. Uh, for the national government, for the public interest, we are getting the regional aviation market to get going.
दुनिया में यह अपनी तरह की पहली योजना है। योजना के तहत कम से कम 9 सीटें और अधिकतम 40 सीटें हो सकती हैं। विमान की 50 फीसदी सीटें उड़ान किराए के तहत रिजर्व होंगी, जिसका किराया पच्चीस सौ रुपये होगा और बाकी 50 फीसदी सीटें बाजार आधारित मूल्य के मुताबिक होंगी। सरकार को उम्मीद है कि भारत में 2022 तक दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा विमानन क्षेत्र होगा। छोटे शहरों में हवाई सफर की सुविधा शुरू करने वाली कंपनियों के घाटे की सरकार भरपाई भी करेगी। सरकार का लक्ष्य है कि साल 2022 तक 30 करोड़ एयर टिकट की सालाना बिक्री हो। Pranav Goswami, Rajya Sabha TV.
Donald Trump के चुनाव नतीजों को लेकर दिए बयान की अमेरिका के राष्ट्रपति बराक ओबामा ने आलोचना की है। उन्होंने इसे खतरनाक और देश विरोधी बताया। रिपब्लिकन उम्मीदवार ट्रंप ने चुनाव जीतने पर ही नतीजों को स्वीकार करने की बात कही थी।
अमेरिका के राष्ट्रपति बराक ओबामा ने कहा है कि चुनाव को लेकर रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप का रवैया खतरनाक है।
That is dangerous. Because when you try to sow the seeds of doubt in people's minds about the legitimacy of our elections, that undermines our democracy. Then you're doing the work of our adversaries for them.
Ohio में ट्रंप ने कहा था कि जीतने पर ही वो राष्ट्रपति चुनाव के नतीजों को स्वीकार करेंगे। ट्रंप ने नतीजों के साफ सुथरे नहीं होने पर कानूनी चुनौती देने की बात कही थी।
That I will totally accept the results of this great and historic presidential election if I win. Of course, I would accept a clear election result, but I would also reserve my right to contest or file a legal challenge in the case of a questionable result.
इस बीच अमेरिकी खुफिया विभाग ने हैकिंग के जरिए चुनाव नतीजों में बदलाव की आशंका को खारिज किया है।
We assess it'd be very difficult for someone, anyone, to alter actual ballot counts or election results with a cyber intrusion, particularly since voting machines aren't connected to the internet.
इससे पहले तीसरी और आखिरी प्रेसिडेंशियल डिबेट में भी ट्रंप ने चुनाव के नतीजों को नहीं मानने का संकेत दिया था। अमेरिका में 8 नवंबर को राष्ट्रपति चुनाव होने हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
मोसल शहर को IS से छुड़ाने में जुटी इराकी सेना को एक बड़ी कामयाबी मिली है। सेना ने मोसल से लगे बारतेला शहर को पूरी तरह अपने अधिकार में ले लिया। हालांकि इस दौरान दो सैनिकों की मौत हो गई है। अमेरिका समेत कई देशों ने इराकी सेना को सहयोग दिया है और इस बीच किरकुक में आज IS के आत्मघाती हमले में 16 लोगों की मौत की खबर है। तो खबरों के आज के सफर में इतना ही। नमस्कार।